हाय गाइस, मैं हूं विवेक कुमार पांडे और आप देख रहे हैं hostprogramming यूट्यूब चैनल। और ये जो सीरीज चल रहा है वो चल रहा है angularJS का सीरीज, और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे directives के बारे में। ठीक है, तो, अ, angularJs में directives को जब हम लोग यूज करना है angularJs के directives को एच टी एम एल में, तो उसमें एक स्पेशल टाइप का एट्रीब्यूट हम लोग यूज करते हैं जिसमें स्टार्ट करते हैं, जिसका प्रीफिक्स होता है एन जी डैश। ठीक है, उसके साथ हम लोग यूज करते हैं। अ, लास्ट वीडियो हम लोगों ने एन जी ऐप और एन जी मॉडल यूज करके देखा था, लेकिन इस वीडियो में हम लोग पूरे, अ, जो directives हैं उसको बारे में थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करेंगे और एक छोटा सा एग्जाम्पल के साथ समझ-, समझने का कोशिश करेंगे। तो जो, अ, एन जी ऐप में कुछ, अ, directives होते हैं जिसमें एन जी ऐप है जो कि ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, एन जी इनिट, ठीक है, ये हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। एन जी मॉडल भी हम लोग देख चुके हैं और एन जी डैश रिपीट है, ठीक है, इसको भी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो एन जी ऐप जो डायरेक्टिव है, ठीक है, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। एन जी ऐप में बेसिकली जिस डिव में हम लोग लगा दें, इस, इस एट्रीब्यूट को ऐड करेंगे, जिस भी डिव, जिस किसी भी डिव में, उस डिव के अंदर का जो भी एलिमेंट है उसको हम लोग angularJs उसके ऊपर काम करेगा। अगर एन जी ऐप नहीं लगा है तो उसके बाहर angularJs काम नहीं करेगा। ठीक है, जैसे सपोज आप यहाँ पे देख लीजिए, ये जो मैंने डिव लिया है यहाँ पे एग्जांपल में, इस डिव में आपको दिख रहा होगा कि एन जी ऐप मैंने ऐड किया है, इसके अंदर जो डॉट डॉट है, इसके अंदर जो चीज़ भी हम लोग लिखेंगे इसी के अंदर सिर्फ angularJs काम करेगा। ठीक है, अब आगे हम लोग समझते हैं कि एन जी इनिट डायरेक्टिव में क्या होता है। एन जी इनिट डायरेक्टिव में ये angularJs के एप्लीकेशन का जो डेटा होता है उसको इनिशियलाइज करता है। सपोज यहाँ पे, अ, जैसे कि नीचे एग्जांपल में आप देखिएगा तो एन जी इनिट में हम लोग, अ, कोई भी डेटा रख सकते हैं और उसका एक वेरिएबल बना सकते हैं। ठीक है, और उस डेटा को हम लोग बाहर कहीं भी इनिशियलाइज कर सकते हैं, मतलब एन जी ऐप के अंदर ही, उसके बाहर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एन जी ऐप के अंदर ही angularJs काम करेगा और उसके अंदर हम लोग ऐड कर पाएंगे एन जी इनिट को। ये जो भी एंगुलर एप्लीकेशन का, angularJs के एप्लीकेशन का जो भी डेटा होगा उसको ये, अ, केवल इनिशियलाइज करने का काम करेगा। इसके अंदर हम लोग कोई भी वैल्यू को असाइन करते हैं एक वेरिएबल के अंदर। जैसे कि आप नीचे एग्जांपल में आप देख रहे हैं कि एन जी ऐप के बाद ही मैंने यहाँ पे ऐड किया है एन जी इनिट, ठीक है, और इसके अंदर मैंने पर्सन्स लिए हैं एक वेरिएबल, ठीक है, और इसके अंदर आप देखिएगा तो तीन रिकॉर्ड आपको दिखेगा। पहला रिकॉर्ड इसमें है, अ, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, ठीक है, और दूसरा रिकॉर्ड भी फर्स्ट नेम लास्ट नेम है और तीसरा रिकॉर्ड भी फर्स्ट नेम लास्ट नेम है। ये बेसिकली ये जो फॉर्मेट है ये फॉर्मेट है जेसन का, ठीक है। तो इसमें पहला जो रिकॉर्ड है, ठीक है, उसमें आप फर्स्ट नेम देखिएगा तो वहाँ पे है विवेक, लास्ट नेम है उसका पांडे, और उसके बाद राहुल रॉय और उसके बाद अभि सिंह, ठीक है, ये तीनों रिकॉर्ड हैं और इस रिकॉर्ड को हम लोग इनिशियलाइज कर सकते हैं।
ठीक है, आगे हम लोग समझते हैं आ, कि एनजी मॉडल क्या काम करता है। एनजी मॉडल बेसिकली ये काम करता है कि जो भी वैल्यू है, इनपुट है, जो भी इनपुट में हम लोग वैल्यू डालेंगे, चाहे वो टेक्स्ट है या फिर वो सेलेक्ट है या फिर वो टेक्स्ट एरिया है, उसके वैल्यू को केवल कैप्चर करेगा। इसके बारे में हम लोग एग्जांपल देख भी चुके हैं इसके पहले वाले वीडियो में। अगर आपने नहीं देखा है तो पहले उस वीडियो को देखिएगा, उसके बाद ये ज़्यादा आपको समझ में आएगा। ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक मैंने एग्जांपल के लिए यहाँ पे आपको नीचे दिख रहा है एनजी ऐप, और उसके अंदर मैंने एनजी मॉडल को ऐड किया है, जिसमें मैंने अभी इंटर योर नेम डाल के मैंने किया है। ठीक है, साथ में अब आता है NG repeat. NG repeat directives जो भी एलिमेंट होते हैं, ठीक है, मतलब अलग अलग आइटम का एक कलेक्शन होता है, जिसमें मान लीजिए सपोज कि जो मैंने यहाँ पे हम लोगों ने ऐड किया है एनजी इनिट वाले में, यहाँ पे आप देखिएगा तो जो पर्सन्स है, पर्सन बेसिकली एक पर्सन जो है वो एक कलेक्शन है आइटम्स का। यहाँ पे तीन टाइप के आइटम है, जिसमें आप पहला में देखिएगा तो जिसमें विवेक है, दूसरे में राहुल है और तीसरे में अभि है। तो यहाँ पे तीन टाइप के अलग अलग आइटम हैं और एनजी रिपीट क्या करेगा, ये तीनों आइटम के लिए एलिमेंट को, एच टी एम एल के एलिमेंट को बार बार ये रिपीट करेगा। ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं करली ब्रैकेट ब्रेसेस में इसके जो एक्सप्रेशन है उसको हम लोग angular JS का जो एक्सप्रेशन है उसको हम लोग यूज करेंगे करली ब्रेसेस के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे हम लोग इसके अंदर यूज करेंगे। ठीक है, यहाँ पे जैसे अगर मान लीजिए कि एनजी रिपीट के अंदर हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे पर्सन इन पर्सन्स, यहाँ पे पर्सन जो है वो एक वेरिएबल है। ठीक है, और पर्सन्स जो जो कलेक्शन का, जो आइटम के कलेक्शन का वेरिएबल है, जो ऊपर हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं जो पर्सन्स है, पर्सन्स इक्वल टू जो तीन रिकॉर्ड है वो, ठीक है, और पर्सन जो है वो जस्ट हम ऐसे ही एक इसके लिए एक वेरिएबल बना लिए हैं और उसको हम लोग यहाँ पे नीचे ऐड करेंगे। उसके बाद जो भी first name person dot first name person dot last name वो देख के हम लोग यहाँ पे इसको रिपीट कराएंगे। तो अब आप लोग ये समझ चुके हैं कि एनजी रिपीट क्या है और एनजी इनिट क्या है और एनजी ऐप क्या है। ठीक है, तो अब हम लोग एक छोटा सा एग्जांपल के साथ समझते हैं कि ये कैसे काम करेगा, और जब हम लोग एग्जांपल देखेंगे तो आप लोगों को ज़्यादा बेटर आपको समझ में आएगा कि ये काम कैसे करता है। ठीक है, तो इसके लिए मैं अपने सबलाइन टेक्स्ट को ओपन करता हूँ और जहाँ पे मैंने लास्ट वीडियो में एक फाइल बनाया था उसी फाइल के अंदर मैं एक नया फाइल बनाऊंगा जिसका नाम होगा directives dot H T M L. तो यहाँ पे मैं एक नया फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। ओके, और इसका मैं नेम दे देता हूँ directives dot H T M L.
ओके, और यहाँ पे जो index dot P H P है जो कि हम लोगों ने लास्ट वीडियो में बनाया था, इसी को मैं कॉपी करता हूँ और कॉपी करके इसमें डायरेक्टिव वाले directive dot H T M L में यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँगा। यहाँ पे मैं जस्ट इसका टाइटल जो है वो चेंज कर देता हूँ और ये टाइटल मैं रख देता हूँ यहाँ पे angular J S directives, directives, okay. और उसके बाद यहाँ पे एन जी ऐप, यहाँ पे जहाँ पे angular JS का जो ऐप स्टार्ट हो रहा है, उसी के बाद मैं यहाँ पे एन जी इनिट को मैं रखता हूँ। एन जी इनिट इस एट्रीब्यूट को मैं यहाँ पे इंक्लूड करता हूँ और यहाँ पे जस्ट मैं एक जेसन बना लेता हूँ, ठीक है। और इसका जो की हो जाएगा वो हो जाएगा पर्सन्स। और आपको पता होगा कि जेसन कैसे बनाना है। तो यहाँ पे आ, मैं फर्स्ट जो इसमें फर्स्ट पोजीशन आएगा उसमें मैं रखता हूँ फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, यहाँ पे जेसन में मैं दूंगा। और यहाँ पे कुछ मैं रिकॉर्ड को ऐड करता हूँ। तो पहला जो रिकॉर्ड होगा, ठीक है, इसमें फर्स्ट नेम मैंने लिख दिया यहाँ पे विवेक, और उसके बाद लास्ट नेम मैं दे देता हूँ पांडे, ठीक है। और दो रिकॉर्ड यहाँ पे हम लोग ऐड करेंगे। तो जो सेकंड रिकॉर्ड होगा, मतलब जो वन पोजीशन पे आएगा, उसमें मैं ऐड करता हूँ यहाँ पे फर्स्ट नेम, यहाँ पे सिंगल इन्वर्टेड कॉमा नहीं रहेगा तो इसको मैं रिमूव करता हूँ। और फर्स्ट नेम यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ राहुल, और लास्ट नेम मैं इसका दे देता हूँ एक, तो लास्ट नेम मैं दे दिया यहाँ पे राहुल रॉय, ओके। और एक और रिकॉर्ड यहाँ पे ऐड करना है हम लोगों को। यहाँ पे बेसिकली आप जितना भी रिकॉर्ड ऐड करना चाहें उतना कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए बस तीन रिकॉर्ड को मैं ऐड कर रहा हूँ, जिसका पोजीशन है ज़ीरो वन टू। तो जो थर्ड वाला जो थर्ड वाला ऐसे हम लोग गिने वो है, लेकिन अगर जेसन के फॉर्मेट में हम लोग इसको देखें तो वो हो जाएगा यहाँ पे सेकंड सेकंड रिकॉर्ड, ठीक है। मतलब कि ज़ीरो वन और टू, मतलब थर्ड रिकॉर्ड, लेकिन इसका पोजीशन अगर सेट करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा टू। तो यहाँ पे तीन रिकॉर्ड हम लोग ऐड कर दिए हैं। यहाँ पे आ, ये जो है इसको मैं ऐसे ही का ऐसे ही रख रहा हूँ, जो एनडी मॉडल वाला है इसको सेम मैं रख रहा हूँ, बस इसका नेम मैं चेंज कर दे रहा हूँ। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने यहाँ पे टेक्स्ट रखा था, इसमें मैं नेम कर देता हूँ। तो एन जी मॉडल यहाँ पे जो नेम हो जाएगा, और बाइंड में भी ये जो नेम है यहाँ पे बाइंड में भी चला जाएगा, टेक्स्ट से नेम हो जाएगा यहाँ पे। और यहाँ पे जस्ट मैं एक टेक्स्ट दे देता हूँ पैराग्राफ में, और यहाँ पे मैं देता हूँ लिस्ट ऑफ पर्सन्स।
और जो रिपीट है इसको हम लोग यूज करेंगे इसके नीचे। तो यहाँ पे मैं एक ऑर्डर लिस्ट बना लेता हूँ और उसके अंदर एल आई बनाता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर डबल करली ब्रेसेस देते हैं और इसके अंदर अब हम लोग अपना जो कोड है उसको हम लोग लिखेंगे, जो एक्सप्रेशन है उसको इसके अंदर हम लोग एग्जीक्यूट कराएंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को मैं जस्ट यहाँ पे रिपीट कराऊंगा। तो फर्स्ट नेम हो जाएगा यहाँ पे, लेकिन इससे पहले हम लोगों को काम है कि जो पर्सनस है इसको हम लोग ऊपर इंक्लूड कराएं, ठीक है। एन जी रिपीट जो एट्रीब्यूट है उसको भी हम लोग को इंक्लूड कराना होगा, उसके बाद ही होगा। और इसको ऐड करने के लिए हम लोग को यहाँ पे कैसे ऐड करना है वो हम लोग देखते हैं। तो उससे पहले आ, हम लोग यहाँ पे जो एल आई के अंदर है इसको ऐड करना होगा एट्रीब्यूट को, N G dash repeat, N G dash repeat, okay. और यहाँ पे जो भी आप देना चाहते हैं वो वेरिएबल का नेम दे सकते हैं। तो यहाँ पे पर्सन मैं दे देता हूँ और जो पर्सनस है उसको मैं यहाँ पे इंक्लूड करा देता हूँ। जो हम लोगों ने एन जी इनिट में ऐड किया है पर्सनस, वही सेम चीज़ देना है और बाकी जो पर्सनस में वहाँ पे आप कोई भी वेरिएबल दे सकते हैं। और इस पर्सन को यहाँ पे डॉट और यहाँ पे आप दे देंगे फर्स्ट नेम, जो भी इसके अंदर आ, की रहेगा उसको आप दे देंगे यहाँ पे पर्सन और प्लस यहाँ पे मैं बस प्लस का मतलब यहाँ पे कैनकैडिनेट मैं करा रहा हूँ और यहाँ पे मैं दे देता हूँ लास्ट नेम और सेम पर्सन डॉट हो जाएगा यहाँ पे लास्ट नेम। तो यहाँ पे प्लस कैनकैडिनेट करा दिया मैंने और यहाँ पे पर्सन डॉट लास्ट नेम, इसी को मैं कॉपी कर देता हूँ यहाँ पे। तो ये हो गया, फर्स्ट नेम आ जाएगा और लास्ट नेम आ जाएगा, अलग अलग लिपिड में आ जाएगा। और यहाँ पे ऑर्डर लिस्ट दिया है मैंने, तो वन टू थ्री जो भी रिकॉर्ड होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। अब इसको ओपन करते हैं तो जस्ट यहाँ पे जाके डायरेक्टरी में यहाँ ओपन करेंगे, आप नीचे देख सकते हैं वन टू थ्री थ्री रिकॉर्ड है, जिसमें फर्स्ट नेम लास्ट नेम आपको दिख रहा है तीनों ही रिकॉर्ड में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो कंकैटिनेट है लास्ट नेम जो मैंने ऐड किया वो जस्ट यहाँ पे ऐड किया है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो फर्स्ट नेम के बाद विवेक दिख रहा है, जैसे सेम यहाँ पे फर्स्ट नेम के बाद फर्स्ट नेम और यहाँ पे जो पहला रिकॉर्ड है उसका विवेक जो फर्स्ट नेम है वो आपको दिख रहा है, लास्ट नेम में उसका जो लास्ट नेम है वो आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। और सेकंड में भी आप देख सकते हैं वहाँ पे राहुल और लास्ट नेम रॉय और थर्ड में Abhi and last name is Singh. और इसको रिफ्रेश करेंगे और यहाँ पे अगर हम लोग कुछ ऐड करते हैं तो वो जैसे का तैसे यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो नेम मैंने डाला यहाँ पे, आप देख सकते हैं विवेक पांडे जो कि नीचे बाइंड होके आ रहा है। इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आप लोगों को ये directives वाला जो टॉपिक है ये समझ में आया होगा। और अगर कहीं भी आपको कोई प्रॉब्लम है तो नीचे हमको कमेंट करके ज़रूर बताएं, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मेरे को मैसेज कर सकते हैं और वहाँ पे आप बता सकते हैं कि आपको क्या प्रॉब्लम है। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thanks for watching this video.